आज मैं आपको बताता हूँ ऐसे तीन लोगों के बारे में स्वप्ना बर्मन तूति चंद हिनादास उन्हें परिश्तितियों के सामने खुटने नहीं टेके निरंतर प्रयास किया और अपना नाम सफल लोगों में शुमार किया नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर अमित महेश्वरी बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर और मोटिवेशनल स्पीकर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में फ्रेंड्स हमें से बहुत सारे लोग जीवन में अपनी महतवक अंग्शाओं को पूरा करना चाहते हैं जो सपने हम देखते हैं उन्हें पाना चाहते हैं उनमें सफलता प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन उसके बावजूद भी हम ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि हम मेंसे बहुत सारे लोग, निरंतर, परिस्तितियों का रोना-रोना शुरू कर देते हैं। जैसे ही वो असफल होते हैं, तो उसका दोश वो अपनी मेहनत पर नहीं, अपने काम करने की तकनीकी पर नहीं, बलकि परिस्तितियों पर थोपना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मैंने गरीब परिवार में जन्म लिया, इस वज़े से मुझे अपॉर्चुनिटिज नहीं मिली, मैं ऐसे गाउं से आया जहां पर इस थरे की अपॉर्चुनिटिज नहीं थी, मैंने अपनी सिक्षा सरकारी स्कूल से प्राप्त की जिसकी वज़े से मेरी अंग्रेजी कमजोर थी और मैं आगे नहीं बढ़ पाया, मेरे परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जो मेरा माग दरशन करता, मतलब निरंतर परिष्थितियों का रोना रोते रहते हैं फ्रेंड्स एक बात को समझ लीजेगा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कहां से आए हैं, फर्क तो इस बात से पड़ता है, आप अपने जीवन में कहां पहुँचना चाते हैं एक महान प्रिष्थ ने कहा कि यदी आप गरीब पैदा हुए हैं, तो उसमें आप कोई दोश नहीं है, लेकिन यदी आप गरीब मरते हैं, उसमें केवल और केवल आप ही का दोश है, आपको ये देखना होगा कि किस तरह से विपरीत और विशम परिष्थिती होने के बाव पर जूद भी उन्हें परिष्थितियों के सामने कुटने नहीं टेके, निरंतर प्रयास किया और अपना नाम सफल लोगों में शुमार किया, जो लोग ये कहते हैं कि मेरा जन्म अगर बड़े शायर में होता, तो शायद मैं बहुत अधिक तरक्की कर सकता था, तो वेस्ट भी कमपनी का जूता उसके पैर में फिट नहीं बैठता था, उसके बावजूद भी उसने नंगे पैर दोड़ने का प्रयास किया, निरंतर प्रैक्टिस करने के बाद जब वो लड़की एशियन गेम्स में गई, तो उसने वहाँ पर क्वालिफाई किया, और ना केवल क्व बात से बढ़ता है, आप अपने जीवन में कहां पहुंचना चाहते हैं। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि मेरे माता-पिता ज़्यादा पड़े लिखे नहीं थे, मेरे माता-पिता के पास अच्छा बिजनस या अच्छी जॉब नहीं थी, जिससे वो हमारा पालन पोशन अच्छे तरीके से कर पाते और हम बहुत तरीक तरक्की कर पाते, तो ध्यान से स जन्द जिसका जन्व उडिसा के एक छोटे से गाउं में हुआ, उस लड़की के पिता बुन कर थे, जो रोजाना मातर दस रुपे कमाया करते थे, चार साल की उम्र से उस लड़की ने दोड़ना शुरू किया, और सन 2013 में नैशनल चैंपियनशिप जीत ली, इतना ही नहीं एशन गेम्स में दो सिल्वर मेडल और सौ मीटर की दोड में पीटी उशा का रिकॉर्ड तोड़कर भारत की पहली मैला बनी और 200 मीटर की दोड में सिल्वर मेडल हासिल किया, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके माता-पिता की सैक्षिक योग्विता क्या है, आप के परिवार की आय क्या है आप किस तरह की जगह पर रहते हैं यौधि आपची जिम्बेदार्यां मेरे उपर थी इसलिए मैं अपनी लाइफ में कुछ बडा आसील नहीं कर पा जिनके पास अपना खुद का खेत भी नहीं था, रोजाना इतना पैसा कमाया करते थे कि बड़ी मुश्किल से गुजारा हो पाता था, और हिनादास अपने परिवार में चार बहन बाईयों में सबसे बड़ी थी, लेकिन उसके बावजूद भी उसने उस परिस्तितियों से हा करता हूं कि अपने जीवन में यदी सफलता हासिल करना चाहते हैं, तो परिस्तिती कितनी भी विपरीत हो, निरंतर प्रयास करें, जब आप निरंतर प्रयास करेंगे, तो आपकी जीत निश्चित होगी, इसलिए मैं कहता हूं कि ठान कर देखो हिर्दय में, काम कोई मुश् नहीं, याद रखो जो करम करेगा, भागय उसका दास है, माग मत ईश्वर से, तेरा भागय तेरे पास है, और ये वीडियो अपने उन सभी फ्रेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करें, जो आपके सामने निरंतर परिस्तितियों का रोना रोते हैं, ताकि उनको इस समझ में वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके, स्वस्त रहें, मस्त रहें, जीवन में हमेशा व्यस्त रहें, मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी, आप सभी के सुनरे बविश्य की कामना करता हूँ, जय हिंद, जय भारत